हेलो एवरीवन, तो क्वेश्चन नंबर वन और क्वेश्चन नंबर टू हम लोग कर लिए थे, वन और टू कर लिए थे, थ्री आप लोग से बना क्या, ये थोड़ा सा मतलब ऐसा कुछ एकदम डिफरेंट नहीं है, बट फिर भी मैं पहले क्वेश्चन नंबर चार करा लेता हूं, फिर क्वेश्चन नंबर तीन कराऊंगा। ये आप लोग से बना कि नहीं, आप लोगों को बोला था मैं होमवर्क करके रखना, ठीक है, होमवर्क दिया था, तो ये आप लोग से बन जाना चाहिए, और नहीं बना होगा तो मैं करवाऊंगा। लेकिन क्वेश्चन नंबर तीन करने से पहले मैं क्वेश्चन नंबर चार कराऊं। बस ये चार ही क्वेश्चन है, फिर पांचवा क्वेश्चन अलग है। यहां पे ध्यान से देखो, तो मैं इससे आप लोग को थोड़ा सा एक बार और पिछले का आप लोग को और कंसेप्ट क्लियर हो जाएगा, जो दो क्वेश्चन में अगर नहीं हुआ हुआ तो। एक गुब्बारे की त्रिज्या 10 सेंटीमीटर प्रति सेकंड की दर से बढ़ रही है। एक गुब्बारे की जो त्रिज्या है वो 10 सेंटीमीटर की दर से बढ़ रही है, मतलब यहाँ पे ध्यान से देखो, मतलब क्या दिया है, त्रिज्या ना, तो d r by d t है, ये d r by d t है, कितना, 10 सेंटीमीटर पर सेकंड। अब समझ में आ गया, d r by d t है। जब गुब्बारे की त्रिज्या 15 सेंटीमीटर हो तब किस दर से गुब्बारे का क्षेत्रफल बढ़ेगा, बोला है सतही क्षेत्रफल बढ़ेगा। मतलब बताऊं पूछा क्या है, अगर गुब्बारे का क्षेत्रफल मैं ए ले लेता हूं, मान लो गुब्बारे का क्षेत्रफल ए है, गुब्बारे का क्षेत्रफल, यहां पे ध्यान से देखो, गुब्बारे गुब्बारे का का क्षेत्रफल, गुब्बारे का क्षेत्रफल अगर मैं ए लिया तो गुब्बारे का क्षेत्रफल क्या होता है, फोर पाई आर स्क्वायर. वृत्त का क्षेत्रफल अलग है, गुब्बारे का क्षेत्रफल अलग होता है, ठीक है, आयतन वाला भी लगाया हूं, गुब्बारे का आयतन अलग है, ठीक है। तो ए तो ये हो गया, मुझे क्या निकालना है कि जो क्षेत्रफल है ना, जो ए किस दर से बढ़ रहा है, मतलब कि D A by D T निकालना है। कब, जब आर, आर कितना हो, पंद्रह सेंटीमीटर हो, आर जब पंद्रह सेंटीमीटर हो तो ठीक है ना, ए तो मेरे को मालूम है, उसको फिर क्या कर दूंगा, डिफरेंशिएट कर दूंगा। तो मेरे को ए तो मालूम है यार, ए क्या है, आ, फोर पाई आर स्क्वायर है। तो मैं इसको दोनों पक्षों में मैं टी के सापेक्ष अवकलन कर दूं, अवकलन कर दूं तो ये हो जाएगा फोर पाई आर स्क्वायर. मैं बोला आर को कांस्टेंट नहीं लेंगे, आर फंक्शन है टी का, यहाँ पे देखो तो फोर पाई कांस्टेंट है, बाहर कर दो R square by D T. यहीं पे फंस रहे होगे कई लोग, यहाँ पे भाई टी है तो यहाँ पे भी टी होना चाहिए, लेकिन टी नहीं है तो कोई बात नहीं, मैं टी मान लूंगा ना, टी मान लो, आर की जगह टी कर लो, तो टी स्क्वायर का क्या होता है, टी स्क्वायर का क्या होता है, डिफरेंशिएशन मालूम है आप लोग को क्या, d by d x, x की पावर एन होता है एन, एक्स की पावर एन माइनस वन, तो बस टी है, उससे कुछ फर्क नहीं पड़ता। यहाँ पे d by d t, t square होता तो दो सामने हो जाता, फिर यहाँ पे N minus one, N क्या है टू, टू माइनस वन कर दूंगा तो वन आएगा, दो में एक गया एक, तो टू टी की पावर वन को टू टी लिख सकता हूँ, तो टू टी आएगा। तो अगर मैं इसको अगर मैं टी मान लिया, इसको अगर मैं टी मान लिया, तो टी स्क्वायर का डिफरेंशिएशन क्या होगा, टू टी, लेकिन टी मत लिखना, टी मत लिखना, जिसको आप टी माने हो उसको लिखना, किसको माने हो, आर को माने हो, तो आर लिख दिए। अब यहाँ पे टी नहीं था, हम तो टी माने हैं तो उधारी चुकाएंगे, तो उधारी कैसे चुकाते हैं, डी बाई डी टी कर दो, किसको टी माने हो, किसको टी माने हो, सर आर को माने हैं, तो यहाँ पे ये लिख दो, ये अलग पार्ट है ये, तो ये आ गया। अब क्या आ गया, खत्म बात, D A by D T, ये फोर पाई, ये टू इंटू आर क्या हो रहा है, त्रिज्या कब, जब पंद्रह सेंटीमीटर हो, ये टू इंटू पंद्रह है ना, पॉइंट मत समझना, D R by D T कहीं है, ये है D R by D T, ये दस, तो यहां पे क्या आ जाएगा, आंसर आ गया, answer D A by D T, इसका आंसर हो जाएगा आ, चार दूनी आठ, ये आठ लिख दो, आठ पाई, ठीक है, दस का गुणा चार से किया, नहीं सॉरी किसका, चार का गुणा दो से किया, तो आठ पाई, पंद्रह का गुणा दस से कर दूंगा तो एक सौ पचास, एक सौ पचास, तो D A by D T कितना हो जाएगा, आठ शून्य शून्य, आठ पंचे चालीस, हाथ में चार, आठ एकम आठ, आठ चार बारह, बारह सौ पाई, किसमें हमारा चल रहा है भाई, यूनिट सेंटीमीटर पर सेकेंड, सेंटीमीटर पर सेकेंड। लेकिन मैं क्या बोला हूं, जब कभी भी क्षेत्रफल हुआ तो स्क्वायर लगाना, आयतन हुआ तो घात में तीन लगाना। तो 1200 पाई सेंटीमीटर स्क्वायर पर सेकेंड से यहां पे क्षेत्रफल बढ़ रहा है, यहां पे क्षेत्रफल बढ़ रहा है। ये आप लोग को समझ में आया क्या, ये आप लोग को समझ में आया क्या, ये जबरदस्त बात थी। तो देख लो पहला क्वेश्चन, ये जो पहला, ये जो दूसरा क्वेश्चन और पहला क्वेश्चन, ये पहला, दूसरा और ये चौथा क्वेश्चन सेम टाइप का है, तो आप लोग को ये एकदम बनना चाहिए। अब ये क्वेश्चन बता रहा हूं, थोड़ा सा उटपुटांग टाइप का नहीं है, पर बच्चे देख के डरते हैं इसको अक्सर, तो मैं सॉल्व किया। अच्छा सर, एक गुब्बारा जो सदैव गोलाकार रहता है, एक पंप द्वारा 900 घन सेंटीमीटर गैस प्रति सेकंड भर कर फुलाया जाता है। यहां पे क्या दिया है, घन सेंटीमीटर प्रति सेकंड, ठीक है। जब घन आता है ना तो आयतन की बात कर रहा होता है, घन, घन जब भी दिखा तो वो आयतन की बात कर रहा है, घन दिखा तो आयतन की बात कर रहा है। मतलब हम लोग को यहां पे देखो क्या है, घन सेंटीमीटर प्रति सेकंड भर कर फुलाया जाता है। तो जब हम लोग फुलाएंगे तो धीरे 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 वो फूलता जाएगा, फूलता जाएगा, फूलता जाएगा। कब? 900 घन सेंटीमीटर वैसे फूलता जाएगा पर सेकंड। तो हम लोग को क्या है, वो v है ना, v d v by d t. तो ध्यान से देखना, घन बोला मतलब आयतन की बात कर रहा हूं और आयतन को मैं v से शो करता हूं, आयतन को v से शो करता हूं। तो ये क्या दिया हुआ है, dv by D T हम लोग को दिया हुआ है 900 घन सेंटीमीटर को बताऊं कैसे लिखते हैं, वर्ग सेंटीमीटर को कैसे लिखते हैं, वर्ग सेंटीमीटर को अगर मैं बोलूं वर्ग सेंटीमीटर, वर्ग सेंटीमीटर इसको कैसे लिखते हैं, ये ये होता है वर्ग सेंटीमीटर। अगर मैं बात करूं घन सेंटीमीटर की, घन सेंटीमीटर, घन सेंटीमीटर की अगर मैं बात करूं तो इसको लिखते हैं घात में तीन, ये वर्ग सॉरी घात में तीन ना, ये तीन, समझ में आया। तो वर्ग सेंटीमीटर मतलब सेंटीमीटर स्क्वायर, घन सेंटीमीटर मतलब सेंटीमीटर की घात तीन। तो हम लोग को क्या दिया है, 900 घन सेंटीमीटर, 900 घन सेंटीमीटर ये गैस प्रति सेकंड, प्रति सेकंड, ठीक है। तो ये dv बाई डी टी है। अगर आप लोग को ऐसा लिख के दिया रहता कि इसका आयतन 900, 900 है, तो आप लोग क्या करते, सिर्फ आयतन यहां पे लिखते 900, 900 सेंटीमीटर क्यूब अगर दे दिया तो। लेकिन आपको प्रति सेकंड बोल रहा है, इसका मतलब उस दर की बात कर रहा है, यहां पे लिखा नहीं, समझ में आया। तो यहां पे ध्यान देना, आपको v आयतन नहीं दिया है, आयतन की दर दे दिया है यहां पे, ठीक है, पर सेकंड भरकर फुलाया जाता है, ठीक है। तो ऐसे जब फुला रहे हैं तो एक बार में 900 घन सेंटीमीटर नहीं फूल जाएगा ना, धीरे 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 ऐसे पर सेंटीमीटर फूल रहा है, भरकर फुलाया जाता है। गुब्बारे की त्रिज्या के परिवर्तन की दर, गुब्बारे की त्रिज्या की परिवर्तन की दर आर फाइंड नहीं करना है, D R by D T. जब त्रिज्या 15 सेंटीमीटर हो, 15 है हाँ, तो हम लोग को D R by D T हम लोग को निकालना है जब आर कितना हो, जब आर 15 सेंटीमीटर हो, 15 सेंटीमीटर हो, ये हो रहा है। तो ध्यान दो, यहां पे, यहां पे कोई आर कुछ दूसरा हुआ होगा और गुब्बारे की त्रिज्या की परिवर्तन की दर हम लोग निकाल रहे हैं। जब त्रिज्या 15 सेंटीमीटर हो तो वो अपना, अपना वो बदल रहा होगा ना, आकृति को बदल रहा होगा विथ रिस्पेक्ट टू टाइम, तो ये dv बाई डी टी है। और हम लोग को निकालना क्या है, त्रिज्या के परिवर्तन की दर, त्रिज्या के परिवर्तन की दर हम लोग को ज्ञात करना है। समझ में आया? तो जब मैं फुग्गा को ऐसे फुला रहा हूं, गुब्बारा ही दिया ना, फुला रहा हूं, तो पहले वो छोटा होगा, फिर बड़ा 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 करके कहां तक, 900 घन सेंटीमीटर तक मैं ऐसे फुलाऊंगा। समझ में आया? तो उसकी त्रिज्या बदलती जाएगी ना, त्रिज्या बदलती जाएगी, पहले छोटा होगा फिर हवा डालते जाऊंगा तो ऐसे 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 करके बड़ा होते जाएगा। तो इसकी त्रिज्या ऐसे बढ़ती जा रही है ना, त्रिज्या बढ़ती जा रही है, तो बढ़ती जा रही है मतलब बदलाव होते जा रहा है, और जहां बदलाव आता है वहां पे यहाँ डिफ्रेंसिएशन आता है, जहाँ बदलाव आता है वहाँ पे डिफ्रेंसिएशन आता है। क्लियर है बात? ठीक। तो अब हम लोग को मालूम है तो ये v पता कर लेते हैं। तो v क्या है? ये इसका v, v क्या है? गुब्बारे का आयतन पिछले क्वेश्चन में लिखाया था, गुब्बारे का आयतन चार बटा तीन पाई आर क्यूब होता है। ये गुब्बारे का आयतन है, आप लोग लिखेंगे गुब्बारे का आयतन। गुब्बारे का आयतन को मैं v से शो किया। तो अगर मैं इसको डिफरेंशिएशन कर दूं तो ये क्या हो जाएगा, dv बाई डी टी, यहाँ पे मैं t के रिस्पेक्ट में डिफरेंशिएशन किया और इसको भी किया, ये हो जाएगा d बाई डी टी चार बटा तीन, चार बटा तीन पाई आर की घात तीन। ठीक है, ये ज्ञात करना त्रिज्या में परिवर्तन की दर, ध्यान से देखना। तो dv बटे dt की वैल्यू मेरे को यहाँ पे गिवन है, dv बटे dt की वैल्यू 900 गिवन है, ये मैं 900। अब चार बटा तीन पाई कांस्टेंट है, चार बटा तीन पाई कांस्टेंट है तो बाहर निकाल दिया, तो बस मेरे पास ये बस बचा। अब ये 900 चार बटा तीन पाई, अब यार इसको फिर से डिफरेंशिएशन करना है, तो t है तो इसको सिंपल t मान लो, तो t मान लो, तो t की घात तीन का डिफरेंशिएशन क्या होगा, थ्री टी स्क्वायर, लेकिन t नहीं लिखना, जिसको माने वो लिखना है। इंटू अब उधारी चुकाएंगे क्योंकि ये तो t नहीं है, तो जिसको माने उसको एक बार फिर से डिफरेंशिएशन कर दो। तो मेरे को ये डी आर बटे डी टी ही तो फाइंड करना है, डी आर बटे डी टी जब मेरा आर पंद्रह सेंटीमीटर हो, तो ध्यान से देखना, ये मेरा नौ सौ चार बटा तीन पाई, ये हुआ तीन गुणा आर कितना हो, पंद्रह सेंटीमीटर हो, तब हम लोगों को करना है पंद्रह सेंटीमीटर, तब मेरे को D R by D T चाहिए। तो आर की वैल्यू पंद्रह सेंटीमीटर रखूंगा, तो पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस होता है, पंद्रह का स्क्वायर दो सौ पच्चीस, तो मैं दो सौ पच्चीस डायरेक्ट लिख रहा हूँ D R by D T. मेरे को ये D R by D T चाहिए। तो देखो कुछ कट रहा है क्या, देखते हैं गुणा भाग करके कुछ, आ, पाँच चार नौ, ये देखो इस कलर के पेन से मैं काट रहा हूँ, ध्यान से देखो, ये तीन से तीन खत्म हो गया, ये तीन से तीन खत्म हो गया, ठीक। तो अभी क्या बचा, अभी क्या बचा है नौ सौ, अभी बचा है नौ सौ। इस चार को चार पाई गुणा दो सौ पच्चीस को मैं इधर भेज रहा हूं, तो एक गुणा में है तो इधर आके भाग में आ जाएगा, तो नौ सौ बटा चार पाई, चार पाई गुणा दो सौ पच्चीस, दो सौ पच्चीस बराबर D R by D T. मेरे को D R by D T तो चाहिए यार, D R by D T तो चाहिए। चलो ध्यान से देखते हैं, किसी से तो कटेगा। आ, पाँच से काट दूं, चलो इसको मैं पाँच से काटता हूं, तो पाँच एकम पाँच, तो चार बचा, पाँच अट्ठे चालीस, ये आया। इसको भी पाँच से काटता हूँ, पाँच चौक बीस, तो दो इधर गया, पचम पच्चीस। अब और पाँच से कटेगा क्या, देखते हैं। आ, पाँच तिया पंद्रह, पाँच तिया पंद्रह, तीन तो पाँच छक्का तीस, पाँच निया पैंतालीस, नौ एकम नौ, नौ चौक छत्तीस, चार एकम चार, चार एकम चार, तो कितना बचा, एक बटा पाई बचा, एक बटा पाई बचेगा, एक बटा पाई, एक बटा पाई बचेगा। यहाँ काट कुटा के देख लेना, एक बटा पाई।
D R by D T की वैल्यू आ गई। अब पाई की वैल्यू आप लोग 3.14 ये आप लोग पुट कर सकते हो या ये ही आंसर है। इसको आंसर में कैसे लिखोगे, D R by D T एक बटा पाई, हमको त्रिज्या बोला है, त्रिज्या बोला है तो हम लोग क्या करेंगे, इसकी जो त्रिज्या है ना वो सेंटीमीटर पर सेकेंड बढ़ रही है। ध्यान से देखो, जब क्षेत्रफल पूछता है तो घात में दो लगाता हूं, जब आयतन पूछता है तो घात में तीन लगाता हूं, लेकिन जब त्रिज्या विज्या पूछ रहे हैं ना, त्रिज्या, तो घात में कुछ लगाने की जरूरत नहीं, ये यूनिट है, ठीक है, ये इकाई है, या आप लोग कक्षा नौवीं दसवीं से पढ़ते आ रहे हो, समझ में आया इकाई क्या होता है सर? आप लोग आलू खरीदने गए तो आप लोग बोलते हो दो किलो आलू देना, पाँच किलो आलू देना, तो ये जो किलो है ना उसकी इकाई है। ऐसे थोड़ा ना बोलते हो कि पाँच मीटर आलू देना, दस मीटर आलू देना, ऐसे घूर के भगाएगा दुकानदार। फिर कपड़ा लेने जाते हो तो उस कपड़े की इकाई क्या है, यूनिट क्या है, मीटर में या सेंटीमीटर में। ऐसे थोड़ा जाते हो दो किलो कपड़ा देना भैया, दो किलो पैंट दिखाना, ऐसे नहीं, दो मीटर दिखाना, दस मीटर दिखाना, ऐसे बात करते। तो जब त्रिज्या की बात होती है तो बस सेंटीमीटर या मीटर या जो भी दिया हो, स्क्वायर और क्यूब नहीं लगाते, ठीक है। यहाँ पे सेंटीमीटर पर सेकंड दिया है तो सेंटीमीटर पर सेकंड। तो ये मैं चार क्वेश्चन आप लोगों को करवाया। तो पहला क्वेश्चन आप लोग करोगे, फिर दूसरा करोगे, दूसरे के बाद आप लोग चौथा करना, दूसरे के बाद चौथा करना और चौथे के बाद तीसरा करना। अब आप लोग का जो क्वेश्चन शेष रह गया है, क्वेश्चन पांच, क्वेश्चन छह और क्वेश्चन सात, क्वेश्चन सात, ये तीन क्वेश्चन बस है, ये तीन क्वेश्चन हो जाएगा और ये अध्याय टाटा बाय बाय हो जाएगा। ये तीन क्वेश्चन हो जाएगा और ये अध्याय टाटा बाय बाय हो जाएगा बोला मैं। तो आप लोग यार इसको ध्यान से देखना। तो अगर आप लोगों को ना शुरू में लगता है कि ना कुछ समझ में नहीं आ रहा है, तो इसका मतलब है कि आप लोगों को थोड़ा सा धैर्य रखना है, क्योंकि गणित ना थोड़ा सब्र मांगता है, शर्ट से नहीं आ जाएगा। अभी तक आर आर त्रिज्या त्रिज्या पढ़ रहे थे, अचानक से D R by D T आ गया, इसका मतलब क्या है, त्रिज्या में परिवर्तन हो रहा है, है ना। गुब्बारे का क्षेत्रफल हम लोग नौवीं दसवीं में पढ़ के आए हैं, अरे बाप रे यहाँ पे यूज हो गया, ये तो कैसे हो गया। यहाँ पे आपको ये पता होना चाहिए कि D V by D T है और यहाँ पे त्रिज्या में परिवर्तन की दर पूछ रहा है यहाँ पे, तो हम लोग क्या क्या करेंगे, ये हम लोग पूरा करें। कैलकुलेशन आप लोग को फटाफट आना चाहिए। फॉर्मूला आप लोग को एकदम याद है क्या, ये फॉर्मूला आप लोग को याद था क्या, ये ये आयतन का फॉर्मूला आप लोग को याद था क्या, पहले ही वीडियो में बताया। देखो दूसरा वीडियो भी जबरदस्त था, तो इसमें भैया ये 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 इंपॉर्टेंट है, ये इंपॉर्टेंट है, ये आप लोग को याद था क्या बुलबुले का आयतन, हाँ या याद था क्या बताओ, ये वृत्त का याद था कि नहीं, वृत्त का क्षेत्रफल ये याद था कि नहीं भाई, ये ये याद था कि नहीं, ये पहला को मैं समझाने के लिए थोड़ा टाइम लिया, ये नहीं बनाओगे तो भी चलेगा, समझाने के पर्पज से बताया मैं आपको। तो हर एक एक चीज बताया जा रहा है यार, हर एक एक चीज आप लोगों को बताया जा रहा है, ऐसा नहीं कि आप लोगों को नहीं बताया जा रहा है। तो थोड़ा सा पेशेंस बना के रखा करो गणित के सब्जेक्ट में, इवन किसी भी सब्जेक्ट में। ऐसा नहीं है जादू किसी के पास नहीं है। अगर दुनिया का कोई भी बेस्ट टीचर होगा ना, तो ऐसा नहीं होगा कि वो आते साठ एकदम ना दो सेकंड बात किया हुआ और आप लोग को पूरा कंसेप्ट समझ में आ गया। अगर दो सेकंड में कंसेप्ट क्लियर होता है तो फिर वो कंसेप्ट ही नहीं है, वो कंसेप्ट ही नहीं है। तो अगर आप लोग मेरा वीडियो देखते हो ना तो थोड़ा सा ना मेरे को ना दस पंद्रह मिनट दिया करो, दस पंद्रह मिनट में आप लोगों को सब समझ में आ जाएगा। और एटलीस्ट अगर दस पंद्रह मिनट में अगर आप लोगों को समझ नहीं आया तो मेरा ना कम से कम दो या तीन क्वेश्चन तक वेट किया करो। इसके बाद तो मैं चैलेंज कर सकता हूँ कि आपको सब समझ में आएगा, ठीक है। तो अब मैं चार क्वेश्चन करा दिया, तो question number fifth, question number fifth के साथ मैं आप लोग को मिलूंगा। फिफ्थ सिक्स सेवन करेंगे और हमारा ये अध्याय खत्म हो जाएगा। तो मिलता हूँ बच्चों नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय, टेक केयर।